Hello everyone, social science की ओवरव्यू क्लासेस में आपका स्वागत है। जो स्टूडेंट भी इस कोर्स को परचेज करना चाहे तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। आप Vijay Academy Indore का ऐप download करके इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं उपभोक्ता संरक्षण पर। इससे पहले वाले वीडियो में हमने काफ़ी सारी बात कर ली थी, आज हम उससे आगे की बात करेंगे। तो देखिए, ये जो आपकी क्लासेस हैं कैसी हैं, ओवरव्यू क्लासेस हैं। इसमें हम आपको टॉपिक का एक ओवरव्यू दे देंगे ताकि आप जो भी बुक वगैरह आप यूज़ कर रहे होंगे सिलेबस को, Social Science के सिलेबस को कवर करने के लिए जो भी बुक या मटेरियल आप यूज़ कर, कर रहे होंगे, उस फिर बुक से या उस रिसोर्सेज से इस टॉपिक को और भी ऐसे इस तरह के दूसरे जितने भी टॉपिक्स हैं आपको उनसे पूरी तरह से उन्हें कम्प्लीटली क्या कर लेना है, तैयार कर लेना है। इस ओवरव्यू देने का पर्पज़ क्या है कि आपको पढ़ने में हेल्प हो जाए। ठीक है, कुछ ऐसे टॉपिक्स भी हैं जैसे इतिहास है तो उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जहाँ से एग्जामिनर सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछता है, तो हम जल्द ही उस पर भी वीडियो लेकर आएंगे कि ऐसे कौन-कौन से टॉपिक हैं जहाँ से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाने की क्या है, संभावना है। ठीक है, तो वो भी आपको बता देंगे ताकि आप इतिहास हो गया एक आपका और एक हो गया भूगोल। ये देखिए, ये दोनों ही सब्जेक्ट का जो सिलेबस है काफ़ी वास्ट है, तो आपको हम जल्द ही इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता देंगे ताकि आप ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इन्हें पहले से तैयार कर लें। ठीक है, तो क्या आपको ये केवल इंपॉर्टेंट टॉपिक ही तैयार करके जाना है? तो देखिए ऐसा नहीं, आपको सिलेबस जो है हंड्रेड परसेंट कवर करना है। सिलेबस कैसा कवर करना है, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, ये ओवरव्यू क्लासेस इसलिए हम लेकर आए हैं ताकि कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने Social Science का जो सब्जेक्ट था काफ़ी साल पहले पढ़ा था, अब उन्हें एग्जाम देना है, वो फिर से पढ़ रहे हैं, तो थोड़ी सी उनकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए, थोड़ी सी उन स्टूडेंट को हेल्प मिल जाए जो काफ़ी सालों बाद Social Science को पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा उनकी हेल्प हो जाए, उस, इस पर्पज से ये कोर्स हम लेकर आए हैं। ठीक है, तो हम किस पे बात कर चुके थे, उपभोक्ता संरक्षण पे, कि देखिए एक जो उपभोक्ता है जब वो सामान खरीदता है, वस्तुएं खरीदता है, तो कई बार उसे वो सामान या वस्तुएं उस गुणवत्ता की नहीं होती जैसी कि उसे बताई गई थी, कई बार उसे नकली सामान ही बेच दिया जाता है, तो इससे उपभोक्ता का क्या हो जाता है, शोषण हो जाता है, या उसे झूठा विज्ञापन दिखा करके सामान बेच देते हैं। तो उपभोक्ता को शोषण से बचाने के लिए, या कई बार उसे जो सेवाएं दी जाती है वो उस दर्जे की या उस गुणवत्ता की नहीं होती जैसी कि उसे बताई गई थी, तो इस प्रकार के शोषण से उपभोक्ता को बचाने के लिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम बनाया गया है। तो सरकार ने कब बना दिया था उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम? तो सरकार ने उन-, उन्नीस सौ छियासी में ही ये एक्ट बना दिया था।
ठीक है, पर फिर क्या हुआ, काफ़ी सारे इसके बाद भी आपने देखा मार्केट में आज के समय में काफ़ी चेंजेस आ गए। आज ई कॉमर्स आ गया है, आज बिजनेस इलेक्ट्रॉनिक हो रहा है। तो सरकार ने ये जो व्यक्ति इलेक्ट्रॉनिक सामान बुला रहे हैं या इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज ले रहे हैं तो इन्हें भी एक उपभोक्ता माना गया है। तो अब अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक आपने ऑनलाइन कोई सामान ऑर्डर करा था, अब अगर आपको वो सामान नकली दे दे या फिर आपको उस गुणवत्ता का सामान नहीं दे या वैसी सर्विसेज नहीं दे जैसे कि आपको बताई गई थी, तो फिर क्या है, आपका साथ अनुचित व्यवहार हुआ है, आपके साथ अनैतिक कार्य हुआ है, तो आप इसकी शिकायत कर सकें। तो इसकी शिकायत करने के लिए ही त्रिस्तरीय शिकायत निवारण तंत्र बनाया गया है। त्रि त्रिस्तरीय है, ठीक है। त्रिस्तरीय क्यों? एक तो है जिला स्तर पर है, एक राज्य स्तर पर है और एक आपका है राष्ट्रीय स्तर पे। तो ये जो ई कॉमर्स है, आप ऑनलाइन सामान बुला रहे हैं, इसे भी सरकार ने जो 2019 का एक्ट है उसमें शामिल कर लिया। ऐसी व्यवस्था जो 1986 का एक्ट था, यहाँ ई कॉमर्स वगैरह नहीं था, तभी सरकार 2019 का एक्ट लेकर आई और इसमें उसने ई कॉमर्स को भी सम्मिलित कर दिया। तो काफ़ी सारी बातें हम कर चुके हैं। अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा हो तो आप उस वीडियो को पूरा देखना, उसमें हम ये सब कवर कर चुके हैं। एमआरपी पे आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि एमआरपी का फुल फॉर्म क्या है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस। ये एक्ट का परिचय भी हम पढ़ चुके हैं, 1986 का एक्ट हमने देख लिया था, उसके बाद हमने 2019 का भी एक्ट देख लिया था, ये सब हम कवर कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं उपभोक्ता पे कि उपभोक्ता क्या होता है। तो देखिए, जो व्यक्ति या तो क्या कर रहा है, सामान को खरीद रहा है, वस्तुओं को क्या कर रहा है, वस्तुओं को खरीदता है, वस्तुओं को खरीदने वाला व्यक्ति, खरीदने वाला व्यक्ति उपभोक्ता होता है। एक क्या होता है, सेवाओं को प्राप्त करने वाला, सेवाओं को प्राप्त करने वाला। तो आपको देखिए, ये चाहे आप वस्तुएं खरीदें, आप दुकान पर जाते हैं, कुछ भी सामान खरीदने जाएं, आप क्या करते हैं, आप क्या करते हैं, पेमेंट करते हैं, भुगतान करते हैं, उसके बाद ही आपको क्या मिलती है, वस्तुएं मिलती हैं। या आप अगर सेवाएं प्राप्त करते हैं तो आप क्या करते हैं, पेमेंट करते हैं, उसके बाद आपको सेवाएं मिल जाती है। तो वही बात है कि एक व्यक्ति पेमेंट करने के बाद, मतलब आपने भुगतान कर दिया है, जो भी प्राइस हो उस मूल्य का भुगतान कर दिया है, फिर या तो आप क्या करेंगे, वस्तुएं खरीद लेंगे या आप सेवाओं को प्राप्त कर लेंगे, तो आप क्या कहलाएंगे, आप कहलाएंगे उपभोक्ता। ठीक है, इसमें कौन उपभोक्ता नहीं कहलाता है? अगर आपने रीसेल करने के पर्पज से, किसके पर्पज से, रीसेल, रीसेल के पर्पज से, मतलब खरीद के फिर बेच रहे हो आप आगे, अगर आप रीसेल करने के पर्पज से कोई भी वस्तु खरीद रहे हो या फिर आप सेवा ले रहे हो तो फिर आपको उपभोक्ता नहीं मानेंगे। बाकी अन्यथा आप क्या कहलाएंगे, उपभोक्ता कहलाएंगे। जैसे आप दुकान पे गए, आपने पेन खरीदा, तो आप क्या करते हैं, जाते हैं दुकान पर, पेन को देखते हैं, पेन पसंद करते हैं और जितने अमाउंट का पेन होता है उतनी अमाउंट आप उस दुकानदार को दे देते हैं और दुकानदार से पेन लेकर आ जाते हैं। तो आप क्या हो गए, आप एक उपभोक्ता हो गए। तो ये डेफिनेशन कहाँ मिलती है, ये देखिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 की धारा 2 उपधारा 7 में डेफिनेशन मिलती है। चलिए, तो उपभोक्ता कितने प्रकार के होते हैं? उपभोक्ता दो प्रकार के होते हैं, एक होता है माल का उपभोक्ता और एक होता है सेवा का उपभोक्ता। तो माल का उपभोक्ता क्या होता है, अगर आप वस्तुएं खरीद रहे हो तो क्या हो गए, आप माल मिल रहा है आपको, तो आप किस प्रकार के उपभोक्ता हो गए, माल के उपभोक्ता। अगर आपने किसी प्रकार की सेवा ली है तो फिर आप किस प्रकार के उपभोक्ता कहलाओगे, सेवाओं के उपभोक्ता। अब आप बोलेंगे सर रीसेल कर दे दो, अगर आपने रीसेल कर दिया वस्तुओं का तो भी आप फिर उपभोक्ता नहीं कहलाओगे। या आपने सेवाओं को रीसेल करने के पर्पज से ही आपने सेवा ली है, या आपने सेवा कैसी ली है, निःशुल्क में ली है, फ्री में ली है, फ्री ऑफ कॉस्ट में आपने सर्विसेज ली है, तो भी फिर वो कंसीडर नहीं होंगे आप एक उपभोक्ता के रूप में। तो ये होता है उपभोक्ता का अर्थ। कहाँ पर डिफाइन किया है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 की धारा 2 उपधारा 7 में। दो प्रकार के उपभोक्ता होते हैं, एक उपभोक्ता होता है माल का, एक उपभोक्ता होता है सेवा का। आप क्या करते हैं, पेमेंट करते हैं, देखिए मूल्य के बदले, मतलब आपने पेमेंट करा, उसके बदले में आपको क्या मिलती है, या तो आप वस्तुएं खरीदते हो या आप सेवाओं को प्राप्त करते हो, तो आप क्या कहलाते हो, उपभोक्ता कहलाते हो। लेकिन पुनः विक्रय के उद्देश्य से अगर आप ये काम कर रहे हो तो फिर आप उपभोक्ता नहीं कहलाओगे। माल का उपभोक्ता क्या होता है, माल का उपभोक्ता का मतलब ये होता है कि आप क्या खरीद रहे हो, आपने पेमेंट करा और पेमेंट करने के बाद आप क्या ले रहे हो, कोई वस्तु ले रहे हो। जैसे वस्तु में आपने, वस्तु में क्या हो जाए, चाहे आप पेन खरीद लो या आप आपकी नोटबुक खरीद लो, ठीक है, नोटबुक हो गई आपकी, या फिर आप क्या खरीद लो, टीवी खरीद लो, फ्रिज खरीद लो, तो कुछ भी आप वस्तुएं खरीद रहे हो तो आप किस प्रकार के उपभोक्ता हो जाओगे, माल के उपभोक्ता। अगर पुनः विक्रय के उद्देश्य से रीसेल के पर्पज से खरीद रहे हो तो फिर आप उपभोक्ता नहीं कहलाओगे। बात करते हैं, देखिए ये ओवरव्यू क्लासेस है, हमारा पर्पस है आपको क्या करना, ओवरव्यू दे देना। फिर आपके पास जो आपकी बुक है, जो आपका मटेरियल है, वहां से आप इस टॉपिक को और डिटेल में कवर करेंगे। और इसी तरह आप जो आपका सिलेबस है, ठीक है, जो आपका सिलेबस है उसे भी आप डिटेल में कवर करेंगे। और साथ ही साथ आप क्या कवर करेंगे, सिलेबस को एक तो डिटेल में तो कवर करना ही करना है, साथ ही साथ आप 100% सिलेबस कवर करके जाएंगे। अगर आप ये दोनों काम करके चले जाएंगे तो डेफिनेटली फिर किसी भी बिंदु पे आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे, आपसे क्वेश्चन क्या होंगे, बन जाएंगे। तो आपको क्या करना है, पढ़ना भी है, डिटेल में तो पढ़ना है, साथ ही साथ सिलेबस जरूर कवर करना, ठीक है। सिलेबस कैसा कवर करना, 100%। आपको ये ओवरव्यू क्यों दे रहे हैं हम, ताकि आपको वो टॉपिक को पढ़ने में हेल्प हो जाए।
अब बात करते हैं सेवा का उपभोक्ता, नाम से ही स्पष्ट है, सेवा का उपभोक्ता मतलब इसने क्या ली होगी, किसी से किसी को इसने क्या कर दिया होगा, पेमेंट कर दिया होगा, भुगतान कर दिया होगा, और उस पेमेंट के बाद इसने क्या कर ली होगी, सेवा प्राप्त कर ली होगी। तो ये किस प्रकार का उपभोक्ता हो जाता है, सेवा का उपभोक्ता। लेकिन अगर आपने ये सेवा कैसी प्राप्त की हो, निःशुल्क में प्राप्त की हो, तो फिर आप उपभोक्ता नहीं कहलाओगे। जैसे आपकी माँ आपके लिए भोजन बनाती है या घर के सभी काम करती है, तो यहाँ पर फिर वो उपभोक्ता नहीं कहलाओगे आप, ठीक है। ये देखिए प्रतिफल के बदले, मतलब आपने पेमेंट कर दिया और उसके बदले में आपने क्या करा, सेवाओं को लिया, सेवाओं को प्राप्त किया, तो आप क्या कहलाओगे, उपभोक्ता कहलाओगे। लेकिन अगर आपने बिना प्रतिफल के, मतलब फ्री में आपने क्या करी है, सेवाएं प्राप्त की है, तो फिर आप उपभोक्ता नहीं कहलाओगे। जैसे माँ द्वारा घर का कार्य करना, तो माँ कैसे काम करती है, बिल्कुल फ्री में काम करती है पूरे घर का, तो ये जो सेवा हो जाती है कैसी सेवा है, निःशुल्क है, तो इसलिए फिर यहाँ पर उपभोक्ता भी आप नहीं कहलाओगे, ठीक है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट पर। ये देखिए आपको ओवरव्यू दे रहे हैं हम, इस ओवरव्यू का पर्पस यही है कि कॉन्सेप्ट आप फिर आपकी जो बुक्स वगैरह है उससे आप उसे और अच्छे से पढ़ के क्या कर लें, तैयार कर लें। अब बात करते हैं उपभोक्ता के अधिकारों पर। ये देखिए उपभोक्ता के अधिकार, तो देखिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 की धारा 2, उपधारा कौन सी है, देखिए धारा 2, उसकी उपधारा 9 में इसे इसके अधिकार बताए गए हैं। तो आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन क्या पूछ सकता है कि उपभोक्ता के कितने अधिकार हैं, तो आपको ये संख्या याद होना चाहिए कि उपभोक्ता के 6 अधिकार हैं। पहला क्वेश्चन यही पूछ सकता है आपसे डायरेक्टली कि उपभोक्ता के कितने अधिकार बताए गए हैं, तो आपको पता होना चाहिए उपभोक्ता के 6 अधिकार बताए गए हैं। उपभोक्ता के अधिकार में 6 अधिकार में कौन कौन से अधिकार सम्मिलित हैं, तो ये आपको छह के छह अधिकार के नाम याद होना चाहिए, ठीक है। एक, एक प्रकार का टाइप ऑफ एमसीक्यू इस प्रकार से भी बनता है कि आपसे वो उसमें ये क्या पूछ लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार सम्मिलित नहीं है। तो जब आपको ये छः की छः याद रहेंगे तो 3 पॉइंट तो इनमें से उठा लेते हैं, कोई से भी 3, और एक कोई ऐसा नया पॉइंट ऐड कर देते हैं। तो आपको जब ये पता होंगे तो आप वो जो, जो सम्मिलित नहीं होगा उसे क्या कर लेंगे, आप फाइंड आउट वहां कर सकेंगे। तो आपको ये भी याद रखना है कि उपभोक्ता के कितने अधिकार है, तो उपभोक्ता के 6 अधिकार है। तो कौन कौन से 6 अधिकार है, एक तो देखिए सुरक्षा का अधिकार है, सूचना का अधिकार है, पसंद का अधिकार है, सुनवाई का अधिकार है, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार है और क्षतिपूर्ति का अधिकार है। तो कितने प्रकार के अधिकार है उपभोक्ता के, 6 अधिकार दिए गए हैं। कहाँ पर डिफाइंड है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019।
कि धारा दो उपधारा नौ में उपभोक्ता के अधिकार बताए हैं। उपभोक्ता के अधिकार कितने हैं? तो छह हैं। कौन कौन से हैं? सुरक्षा का है, सूचना का है, सुरक्षा का है, सूचना का है, पसंद का है, सुनवाई का है, उपभोक्ता शिक्षा का है और क्षतिपूर्ति का है। तो सुरक्षा का अधिकार क्या होता है? सबसे पहले जो आपका सुरक्षा का अधिकार है, इस पे एक डायरेक्ट क्वेश्चन ये बन सकता है आपसे एमसीक्यू। क्या पूछ सकते हैं इस पॉइंट पे एमसीक्यू पूछ लेगा कि उपभोक्ता का प्राथमिक अधिकार कौन सा है। इस प्रकार का एमसीक्यू आपसे पूछा जा सकता है। सीधा प्रश्न कि उपभोक्ता का प्राथमिक अधिकार कौन सा है। तो देखिए जो सुरक्षा का अधिकार है ये उपभोक्ता का प्राथमिक अधिकार होता है, मतलब सबसे फर्स्ट राइट जो होता है वो यही होता है। क्षतिपूर्ति का अधिकार जो है ये लास्ट वाला अधिकार क्षतिपूर्ति वाला जैसे अधिकार है। तो क्षतिपूर्ति के अधिकार का एक और नाम होता है प्रतिफल का अधिकार, तो ये भी आपको याद रखना है। एक और नाम इसका, ये पॉइंट नोट कर लेना आप अगर आपके पास नहीं हो कि क्षतिपूर्ति के अधिकार को एक और नाम से क्या जानते हैं, प्रतिफल का अधिकार भी इसे कहते हैं। उपभोक्ता का प्राथमिक अधिकार कौन सा है? तो उपभोक्ता का प्राथमिक अधिकार सुरक्षा का अधिकार है। तो सुरक्षा का अधिकार का मतलब क्या है? जैसे देखिए आप कुछ सामान खरीदते हैं, जैसे आप कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम खरीदने गए, जैसे आप प्रेस खरीदने गए, इलेक्ट्रॉनिक प्रेस खरीदने गए, अब वो प्रेस में आपने क्या करा, प्रेस खरीद के लिया है। तो अब अगर उस प्रेस से आपको इलेक्ट्रॉनिक प्रेस थी, अब आप इसे खरीद के लिया है, अब आपको इस प्रेस से क्या लग जाए, करंट लग जाए, या फिर आप कुकर खरीद के लाए, प्रेशर कुकर, अब उसमें आपने क्या दाल या चावल कुछ भी बना रहे थे, एकदम से कुकर फट जाए, तो इससे क्या हो सकता है, आपको नुकसान हो सकता है। या आपकी जैसे नकली दवाई आपको दे दी, एक्सपायरी डेट की आपको दवाई दे दे, या फिर आपको नकली दवाई दे दे, तो इससे क्या हो सकता है, आपको नुकसान हो सकता है, एक उपभोक्ता की हानि हो सकती है। तो एक उपभोक्ता की हानि नहीं होना चाहिए, ये अधिकार यही बोलता है कि उपभोक्ता को क्या किया जाना चाहिए, उपभोक्ता को सुरक्षा प्रदान की जानी चाहिए। उपभोक्ता को सुरक्षा पाने का अधिकार है, सुरक्षा प्राप्त करने का अधिकार है किसी भी प्रकार की क्षति से, तो इसे ही सुरक्षा का अधिकार कहते हैं। अब बात कर लेते हैं सूचना का अधिकार। देखिए सूचना का अधिकार क्या बोल रहा है कि एक जो उपभोक्ता है उसके पास ये अधिकार होता है कि वो जो भी वस्तुएं खरीदे या अगर वो सेवाएं ले रहा है, सेवाएं प्राप्त कर रहा है, तो उसे उसके बारे में सभी जानकारियां लेने का पूरा के पूरा राइट है। जैसे कि भैया वस्तुएं खरीद रहे हो, जैसे आप पेन खरीद रहे थे तो पेन कितने का है, पेन कैसा है, या अगर आप टीवी खरीद रहे हो तो टीवी कितने की है, कैसी है, उसकी मतलब वारंटी क्या है, गारंटी क्या है।
अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो क्या आफ्टर सेल सर्विसेज मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, तो इस तरह की सारी जानकारियाँ। या अगर आप जैसे दवाइयाँ खरीद रहे हो तो आप दवाइयों में देखते हैं कि एक्सपायरी डेट वगैरह लिखी रहती है कि दवाई बनी कब है, उसकी एक्सपायरी डेट क्या है, उसका प्राइस क्या है। तो ये सारी की सारी चीज़ें जानने का, ये सूचना पाने का आपका पूरा की पूरा आपका, आप एक उपभोक्ता है और आपका ये पूरा अधिकार बनता है कि आप उस वस्तु की किस्म को भी देखें, आप उसके मूल्य को देखें, अब वो, वो उत्पादन तिथि उसकी क्या थी, कब उसका प्रोडक्शन हुआ था, कब वो उसकी निर्माण हुआ था, वो तिथि भी आप देखें। साथ ही साथ उसका जो होता है ना एक्सपायरी डेट कि आप इतने से इतने टाइम में इसे यूज़ कर लें, वो सारी की सारी चीज़ें जानने का, वो सूचना पाने का आपका पूरा राइट है। तो ये इसे ही कहते हैं आपका सूचना का अधिकार, चयन का अधिकार या चुनने का अधिकार या पसंद का अधिकार। बड़ी सिंपल सी बात कहता है कि देखिए, जैसे आप कपड़े खरीदने जाते हो तो आप क्या करते हो, दुकान वाला आपको कपड़े दिखाते रहता है, फिर आपको जोन सा कपड़ा या जोन सी जीन्स या शर्ट आपको पसंद आती है, आप क्या करते हो, वो उसे बोलते हो भैया हाँ इसे पैक कर देना, ठीक है। तो बस ये वही बात है कि आपको ये पूरा की पूरा फुल आपको राइट है कि जो वस्तु आपको पसंद हो आप वो वस्तुएं खरीदें, ठीक है। इसे ही कहते हैं चुनने का अधिकार, चयन का अधिकार या पसंद का अधिकार। अब बात कर लेते हैं सुनवाई के अधिकार पे। देखिए, सुनवाई का अधिकार का मतलब क्या है कि आपने अगर किसी प्रकार की कोई वस्तु खरीदी, अब वो वस्तु क्या हो गई, या तो आपको नकली दे दी या आपको घटिया किस्म के दे दी, या फिर आपने अगर सेवा ली थी तो आपको सेवाएं अच्छी प्रदान नहीं की गई, या तो आपको सेवा दी ही नहीं गई और आपसे पैसे ले लिए, तो क्या होगा, अब आप वो शिकायत करना चाहेंगे तो आप बिल्कुल शिकायत कर सकते हैं। तो आप अगर शिकायत करेंगे तो जो आपकी शिकायत है वो आपकी शिकायत क्या होगी, सुनी जाएगी। तो इसे आप जो भी मतलब रिलेवेंट रहेगा आपका एरिया, जैसे फॉर एग्जांपल आपका माल जैसे मान लेते हैं 10 लाख रुपए तक का है या आपकी 2000 रुपए की सर्विस है, तो अलग-अलग क्राइटेरिया में आप क्या कर सकते हैं, वहां जाके शिकायत कर सकते हैं। जैसे छोटी अमाउंट है तो जिला स्तर पे आप शिकायत कर देना, तो वहां जिला स्तर पे जो जिला आयोग होगा वहां पर आपकी शिकायत सुनी जाएगी। या अगर आपका बड़ी अमाउंट का है तो आप राज्य स्तर पे शिकायत कर सकते हैं, और बड़ी अमाउंट का होगा तो फिर राष्ट्रीय स्तर पे आप क्या कर सकते हैं, शिकायत कर सकते हैं राष्ट्रीय आयोग के पास। तो इनकी क्या लिमिट है उस पर भी हम इसी वीडियो में बात करेंगे। अब बात करते हैं उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार। देखिए, आपको इन्हें और जो भी आपके पास बुक्स हो उनसे आप इन्हें डिटेल में पढ़िएगा। ये पर्पस हमारा क्या है, आपको एक ओवरव्यू दे देना, ताकि इससे क्या हो, आपकी टॉपिक पर अंडरस्टैंडिंग आ जाए और आप फिर उस टॉपिक को, आपकी जो बुक वगैरह है उससे आप अच्छे से इस टॉपिक को कंप्लीट तैयार कर लें। और इसी तरह आपको पूरे सिलेबस को 100% सिलेबस को आपको तैयार करके जाना है, ठीक है। और अभी आपके पास इतना समय है कि आप 100% सिलेबस डेफिनेटली तैयार कर सकते हैं। हाँ, आपके दो सब्जेक्ट बड़े सब्जेक्ट हैं, एक आपका हो गया इतिहास।
और एक आपका हो गया भूगोल। देखिए इतिहास में आपको पूरा सिलेबस आपका कवर किया गया है, इतिहास में प्राचीन इतिहास भी पूरा दिया गया है, मध्यकालीन इतिहास भी पूरा दिया गया है, आधुनिक इतिहास भी दिया गया है और स्वतंत्रता के बाद की जो प्रमुख घटनाएं थी वो सब है। तो मतलब इतिहास आपको पूरा पढ़ना है। साथ ही साथ भूगोल में काफी कुछ भारत के भूगोल को कवर किया गया है, जो भारत का भूगोल है वो काफी हद तक कवर किया गया है। तो ये दोनों के दोनों ही सब्जेक्ट कैसे सब्जेक्ट हैं, मेजर सब्जेक्ट हैं, तो इन्हें आप डेली बेसिस पर पढ़ें इन दोनों सब्जेक्ट को। ठीक है, आप ऐसा ना करें कि आप यूँ सोचेंगे मैं इसे पाँच दिन रख लेता हूँ, पाँच दिन में इतिहास पढ़ लूंगा, पाँच दिन में भूगोल पढ़ लूंगा, तो इस तरह से इन्हें आप ना तैयार करें तो बेहतर रहेगा। क्योंकि देखिए ये चार पाँच दिन में सब्जेक्ट मतलब आप एक बार पढ़ तो सकते हैं, परंतु याद आना इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको एग्जाम में याद आ जाए, तो वो याद आने के लिए आपको इन्हें क्या करना पड़ेगा, रोज थोड़ा थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। और अगर आप रोज जैसे इतिहास को दो से तीन घंटे दे दें या दो से ढाई घंटे दे दें, इसी तरह अगर आप भूगोल को रोज दो से ढाई घंटे दे देंगे तो एग्जाम तक आप इन सब्जेक्ट को बड़ी ही अच्छी तरह से क्या हो जाएंगे, आपके तैयार भी हो जाएंगे और याद भी हो जाएंगे। ठीक है, तो आपको इन सब्जेक्ट को साइड में अपना तैयार करते रहना है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं उपभोक्ता शिक्षा के अधिकार पे। उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार क्या है कि एक उपभोक्ता जो है उसे उसके जो भी वो उसके अधिकार उसे मिले हुए हैं, उसको अपने अधिकारों के प्रति क्या रहना चाहिए, जागरूक रहना चाहिए। उपभोक्ता को उनके अधिकारों के संबंध में शिक्षित करने से है। शिक्षित करने से मतलब कैसे कि अब जैसे कोई व्यक्ति है, अब उसे उसकी जानकारी नहीं है कि उसे कौन से अधिकार प्राप्त हैं, तो यहाँ पर हम क्या पर्पस है कि एक उपभोक्ता है उसे क्या करना, उसे उसके अधिकारों के बारे में हम क्या करें, जानकारी दें कि देखिए अगर आपको कोई नकली सामान बेच दे या आपको कोई घटिया किस्म का सामान दे दे या कम गुणवत्ता का सामान दे दे तो आप क्या कर सकते हो, आप शिकायत कर सकते हो। तो इस तरह की एक उपभोक्ता को जानकारी देना, एक उपभोक्ता को जागरूक करना कि देखिए आपके क्या क्या राइट हैं, आप इन राइट का उपयोग करें और किसी भी प्रकार के मतलब शोषण में ना फंसें, आप आपके अधिकारों का उपयोग करें। तो यही होता है उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार। अर्थात उपभोक्ता को यह जानकारी होनी चाहिए कि वस्तुओं और सेवाओं से होने वाली क्षति के विरुद्ध उन्हें क्या-क्या अधिकार प्राप्त है। मतलब अगर आपने जैसे टीवी खरीदी, अब आपको वो टीवी कैसी दे दे, खराब टीवी दे दे, तो आप क्या कर सकते हो, आपको ये नॉलेज होना चाहिए कि आप क्या कर सकते हैं, इसकी शिकायत कर सकते हैं। क्षतिपूर्ति का अधिकार, इसे एक और नाम से जानते हैं, किस नाम से जानते हैं, प्रतिफल का अधिकार के नाम से भी इसे जाना जाता है। ये देखिए, क्षतिपूर्ति के अधिकार को किस नाम से जाना जाता है, प्रतिफल के अधिकार के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपको किसी भी प्रकार की क्या हो जाए, क्षति हो जाए, जैसे आपको नकली सामान बेच दिया गया था या आपको सेवा नहीं दी गई थी या अच्छी सेवाएं नहीं दी गई, तो आपको क्षतिपूर्ति पाने का पूरा अधिकार है कि आप क्षतिपूर्ति पा सकते हैं। क्षतिपूर्ति आपको कैसे मिल जाएगी, जैसे आपको मान लो खराब टीवी दे दी थी। तो अब ये आपकी टीवी खराब हो गई, आप नई की नई टीवी लाए, दस पंद्रह दिन चली, अब आपकी टीवी खराब हो गई, तो आपकी क्या हो जाती है, कई बार कंपनी बोलती है कि हाँ आप हमारे सर्विस सेंटर पे भेज दीजिए, हम आपकी मुफ्त में सर्विस को, जो टीवी है उसको रिपेयर कर देंगे। कई बार क्या होता है कि टीवी ही वो आपकी बदल करके दे देते हैं। तो ये सभी आपकी क्या है, क्षतिपूर्ति पाने के आपके राइट है। कई बार जैसे आपको सेवाएं वगैरह नहीं प्राप्त प्रदान की जाती है तो कई बार तो आपकी अमाउंट क्या कर दी जाती है, रिफंड कर दी जाती है। या फिर क्या होता है, अगर अमाउंट आपकी रिफंड नहीं की, अब आपका तो नुकसान हुआ कि आपने सेवा के लिए पैसे दे दिए, अब आपको सेवा मिली ही नहीं, तो फिर आप आगे जाके क्या कर सकते हैं, शिकायत कर सकते हैं। और शिकायत करने पर जब आपके डिसीजन आपके फेवर में आता है तो ये जो जिला आयोग होते हैं या राज्य आयोग होते हैं या राष्ट्रीय आयोग होते हैं, ये फिर आपकी अमाउंट को भी रिकवर करवाते हैं। मतलब जितनी अमाउंट आपने पे करी थी वो तो दिलवाते ही हैं, साथ ही साथ जो आपका खर्चा लगा है वो खर्चा भी दिलवा देते हैं। ठीक है, तो ये मतलब आपकी जो पूरा अमाउंट जो आपका है वो भी रिकवर करवाते हैं ये आयोग हुन, और साथ ही साथ जो आपका खर्चा लगा इस पूरी जो कानूनी प्रक्रिया करी तो ये खर्चा भी कई बार ये रिकवर करवाते हैं। तो ये सभी क्या होते हैं, आपके क्षतिपूर्ति के अधिकार होते हैं। इसे क्षतिपूर्ति के अधिकार को क्या कहते हैं, प्रतिफल का अधिकार भी कहते हैं। अब बात करते हैं उपभोक्ता के उत्तरदायित्व की, कि एक उपभोक्ता जो होता है उसके भी क्या कर्तव्य हैं, एक उपभोक्ता को किन किन बातों को याद रखना चाहिए। आप एक उपभोक्ता हैं, आपको अधिकार तो दिए गए हैं, अधिकार भी कितने दिए हैं आपको, छह, ठीक है, लेकिन आपके कुछ कर्तव्य हैं। तो आपके वो कर्तव्य कौन कौन से, तो बड़े ही सिंपल से कर्तव्य हैं कि देखिए, आप जैसे आप कोई सामान वगैरह खरीदने जा रहे हो तो आप भी आपका मतलब माइंड को यूज करना, अपने दिमाग को उपयोग करना, और जो अच्छा सामान हो वही आप खरीदना, ठीक है। अगर सामान जैसे इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदने जा रहे हो तो ये देखो कि उस पर आईएसआई मार्क का चिन्ह लगा है या नहीं लिखा है, लगा है, ये आप देखिए। सोना खरीदने जा रहे हो तो हॉलमार्क लगा है या नहीं लगा है, ये देखो, कहीं ऐसा तो नहीं आप गए डायरेक्ट ज्वेलरी की शॉप पे गए और आपने बस आपका सोना लिया, जो भी आपको खरीदना थी ज्वेलरी खरीदी और आ गए, हॉलमार्क वगैरह नहीं देखा आपने, तो आप ऐसा ना करें। अगर आप टीवी खरीदने जा रहे हैं तो आप मार्केट में देखिए कि कौन कौन सी कंपनी की टीवी आ रही है, सभी टीवी को कंपैरिजन वगैरह करें और फिर देखिए कौन सी बेटर टीवी है वो आप खरीदें। इस तरह मतलब आप क्या करें, अपने विवेक का उपयोग करें। आप जो स्टैंडर्डाइज आइटम्स है वही खरीदें। जैसे सोना खरीदे हो तो ये देखो हॉलमार्क लगा है या नहीं लगा है। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीद रहे हो तो ये देखो कि आईएसआई मार्क लगा है या नहीं लगा है। इस तरह के देखिए आपने अगर आपके घर में प्रेस वगैरह हो तो ये उस पर सामने ही लगा होता है, प्रेस पर साइड से चिन्ह दिख जाता है आपको। तो ये इलेक्ट्रॉनिक सामान पर आईएसआई मार्क लगा होता है। सोने पर ये पीछे की साइड एक पत्ती सी लगी होती है इतनी, जो भी आप ऐसे उसमें लगा होता है और ये लोगो बना होता है। तो B A B I S hallmark देखिए आप लगा है या नहीं लगा है। अगर आप कृषि उत्पादों की बात करें तो एक मार्ग का साइन लगा है या नहीं। अगर जो खाने के सामान होते हैं, खाद्य पदार्थ होते हैं, तो उस पर एफपीओ मार्क लगा है या नहीं लगा, ये सब भी आपका कर्तव्य है कि आप देखें। और अगर मान लो जैसे आप सोने की दुकान पे गए, ठीक है, सोने की दुकान पे गए, अब मान लो सोने की दुकान पे गए और ये हॉलमार्क लगा ही नहीं था जो आप ज्वेलरी खरीद रहे हो, तो आप क्या करो, मत खरीदो उस सामान को। क्यों खरीदो, कभी नकली निकल गया तो, तो आप मत खरीदो इस तरह के सामान को। तो ये यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की आपसे सीधी संभावना है। एग्जामिनर का सबसे फेवरेट क्वेश्चन अगर इन सब में होता है पूछने का, तो ये वाला क्वेश्चन सबसे फेवरेट होता है एग्जामिनर का। ये प्रश्न पूछता ही पूछता है कई बार वो कि पर्यावरण के अनुकूल उत्पादों पर किस प्रकार का साइन लगा होता है, तो इको मार्क का साइन लगा होता है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। बाकी आपको पांचों ही याद करके जाना है, लेकिन मोस्ट आईएमपी है ये कि पर्यावरण के अनुकूल उत्पादों पर इको मार्क लगा होता है, बिजली के सामान पर आईएसआई मार्क लगा होता है, खाद्य उत्पादों पर एफपीओ मार्क होता है, स्वर्ण आभूषण पर हॉलमार्क लगा होता है और कृषि के उत्पादों पर एक मार्क लगा होता है। ये मोस्ट आईएमपी है और सेकंड ये, ये दो सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। इसमें ये पर्यावरण के अनुकूल वाला सबसे ज्यादा पूछा जाता है। इसे आप वेरी वेरी आईएमपी मार्क कर लेना कि पर्यावरण के अनुकूल उत्पादों पर क्या लगा होता है, इको मार्क। कृषि उत्पादों पर क्या लगा होता है, एक मार्क। स्वर्ण आभूषणों पर क्या लगा होता है, हॉलमार्क। खाद्य उत्पादों पर क्या लगा, लगा होता है, एफपीओ मार्क। और बिजली के सामान पर ये आईएसआई मार्क लगा होता है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट पर कि देखिए अगर आप सामान खरीद रहे हो तो कई बार निर्देश लिखे होते हैं, तो आपका, आपका ये कर्तव्य है कि आप जो सामान पर निर्देश लिखे हैं उन निर्देशों को पढ़ें। जैसे आप मिठाई खरीदने जाते हैं तो जो मिठाई का जो बॉक्स होता है उस बॉक्स पे क्या लिखा होता है, ये लिखा होता है कि इस मिठाइयों को 24 घंटे के भीतर ही उपयोग करें, ऐसा लिखा होता है। देखिए ना आप, तो ये आपका भी ये दायित्व बनता है, आपका भी ये कर्तव्य है कि आप ये जो दिशा निर्देश निर्माता ने दिए हैं उसका पालन करें। आप अगर सामान खरीद रहे हैं तो जो उस पर लेबल लगा होता है उस सामान पर, उसे आप ध्यान से पढ़ें कि उसकी, जैसे आप अगर पैरासूट ऑयल खरीदते होंगे, कोकोनट ऑयल, तो देखना आप उस बॉटल के ऊपर सारी डिटेल्स लिखी होती है कि उसका प्राइस क्या है, उसका वेट कितना है, वो कब बनी है, उसकी एक्सपायरी डेट क्या है, ये सारी की सारी चीज़ें उस पर लिखी होती है। तो आप भी का भी ये दायित्व है कि आप क्या करें, उन सारी चीज़ों को ध्यान से देखें। अगर आप सामान खरीद रहे हैं या आप सेवाओं को प्राप्त कर रहे हैं तो आप क्या करें, एक पक्का बिल जरूर लें। ठीक है, कैसा बिल? पक्का बिल। और ज़्यादातर लोगों की ये आदत होती है कि वो बिल मांगते ही नहीं है। जैसे आप कुछ साड़ी वगैरह भी खरीदने जाते होंगे या आप कपड़े खरीदने जाते होंगे तो आप देखना बिल लेते ही नहीं होंगे। बहुत कम लोगों की आदत होती है कि बिल लें। तो देखिए आपका ये दायित्व है, आपका ये कर्तव्य है कि आप उस दुकानदार से कैसा बिल लें, पक्का बिल लें। साथ ही साथ अगर आपको क्या हो, नकली सामान दे दे, घटिया किस्म का सामान दे दे या आपको अच्छी सेवाएं नहीं दे, तो फिर ये आपका कर्तव्य है कि आप क्या करें, शिकायत दर्ज कराएं। कई बार हमें कोई नकली सामान दे देता है तो अब हम क्या बोलते हैं, ठीक है सौ रुपये का तो था, दो सौ रुपये का तो था या दो हज़ार का तो था, आप कौन शिकायत करें, कौन परेशान हो। तो देखिए हमारा ये दायित्व है, कर्तव्य है कि हम क्या करें, इस तरह की शिकायतें करें, ठीक है। साथ ही साथ हमें क्या करना चाहिए, पर्यावरण का भी हमेशा सम्मान करना चाहिए। जो भी वस्तुएं वगैरह हम खरीद के लाते हैं जैसे, तो जो उनका कचरा वगैरह होता है उन्हें हमको क्या करना चाहिए, डस्टबिन में ही डालना चाहिए, इधर उधर फैलाने के बजाय। और जो उपभोक्ता हैं, कोई कोई उपभोक्ता ऐसे होते हैं कि उन्हें जानकारी कम होती है, तो हमें क्या करना चाहिए, उपभोक्ता समितियां बनाना चाहिए। और हमारा यह उद्देश्य होना चाहिए कि उस उन प्रकार के उपभोक्ताओं को जिन्हें कम नॉलेज है उन्हें क्या करें, हम शिक्षित करें ताकि उनके हितों की क्या हो जाए, रक्षा हो जाए। तो ये सभी एक उपभोक्ता के कर्तव्य हैं। अब बात कर लेते हैं उपभोक्ता संरक्षण में कि देखिए अगर आपने क्या करा था, कोई वस्तु खरीदी थी, अब आपको वो वस्तु क्या मिल गई, नकली वस्तु मिल गई या खराब मिल गई या घट घटिया किस्म की मिल गई, तो फिर आप क्या करेंगे, शिकायत कर सकते हैं। या आपने सेवाएं ली थी और आपको सेवाएं नहीं प्रदान की जाए या आपको सेवाएं उस किस्म की नहीं प्रदान की जाए जैसी कि बताई गई थी, तो चाहे वस्तु के संबंध में हो चाहे सेवा के संबंध में हो, अगर आपको किसी भी प्रकार की शिकायत करना हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप शिकायत कर सकते हैं। तो ये जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 है, इसमें शिकायत के लिए पूरी व्यवस्था की गई है और ये त्रिस्तरीय न्यायिक तंत्र बनाया गया है। आपसे सीधा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 में कितने स्तरीय शिकायत तंत्र बनाया गया है। सीधा तो आपको पता होना चाहिए कि तीन स्तरीय, त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय शिकायत तंत्र बनाया गया। तो तीन स्तरीय आपको शिकायत तंत्र पता होना चाहिए। सीधा क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में आपसे एमसीक्यू कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में कितने स्तरीय शिकायत तंत्र बनाया गया है, तो त्रिस्तरीय, तीन लेवल पे बनाया गया है। कौन कौन से तीन लेवल है? एक है आपका जिला स्तर पे, तो ये एक स्तर हो गया जिला स्तर का। स्तर की बात कर लेते हैं, ये ये आपका हो गया स्तर। तो एक हो गया आपका जिला स्तर, एक हो जाता है राज्य स्तर और एक हो जाता है आपका राष्ट्रीय। तो ये तीन स्तर हो गए। तो इसीलिए इसे क्या के नाम दिया है, ये त्रिस्तरीय, ठीक है, तीन स्तरीय न्यायिक तंत्र। तो जिला स्तर पे क्या बनाया गया है, जिला उपभोग विवाद निवारण आयोग। राज्य स्तर पे क्या है, देखिए उसके नाम के साथ ही जुड़ा, राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग। राष्ट्रीय स्तर के लिए क्या बनाया गया, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग। संक्षेप में इन्हें क्या कहते हैं, जिला उपभोक्ता निवारण आयोग को जिला आयोग, राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग को राज्य आयोग और राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग को राष्ट्रीय आयोग कहते हैं। तो देखिए जो जिला स्तर है और जो राज्य स्तर है, इस, इसकी स्थापना कौन करती है, तो राज्य सरकार करती है। जबकि राष्ट्रीय स्तर की जो राष्ट्रीय आयोग है, राष्ट्रीय स्तर पर इसकी स्थापना कौन करती है, तो केंद्र सरकार। इस पॉइंट पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये याद होना चाहिए आपको। सीधा क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है एमसीक्यू। किस पॉइंट पर कैसा पूछते हैं, एमसीक्यू का टाइप क्या होता है कि राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग को कौन सी सरकार गठित करती है, और फिर आपको ऑप्शन ए दे दिया जाएगा राज्य सरकार, ऑप्शन बी केंद्र सरकार, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको ये याद रखना है कि क्या पूछा है, राष्ट्रीय पूछ रहा है तो केंद्र सरकार है, अगर जिला पूछे या राज्य पूछे तो कौन है, राज्य सरकार। ठीक है, तो ये याद रखना, इस पॉइंट पे आपसे एमसीक्यू पूछ लेता है, एक त्रिस्तरीय पे पूछ लेगा, एक फिर इस पॉइंट पे पूछ लेता है कि कौन इनको स्थापना करता है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट पर। देखिए आप क्या कर सकते हैं, शिकायत करने के लिए त्रिस्तरीय बनाए गए हैं, राज्य जिला आयोग में कर दो या राज्य आयोग में करो या राष्ट्रीय आयोग में करो। तो यह लिमिट बना रखी है उन्होंने, क्या बना रखी है, लिमिट, कि मान लो आपने टीवी खरीदी थी या आपने कोई गाड़ी खरीदी, अब मान लो ये कितने की है, दो लाख रुपए की है, तो कितने का सामान है आपका, दो लाख का है। तो फिर आपको अगर शिकायत करना है तो आप कहाँ जाओगे, देखिए यहाँ पे क्या लिखा, एक करोड़ रुपए से अधिक नहीं, मतलब एक करोड़ तक, एक करोड़ तक के, एक करोड़ तक, अगर एक करोड़ तक की आपने वस्तुएं ली हो या सेवाएं ली है तो आप कहाँ जाओगे, राज्य आयोग में। अगर एक करोड़ से तो अधिक है, ये देखिए एक करोड़ से अधिक, लेकिन दस करोड़ से अधिक नहीं, मतलब दस करोड़ तक, एक करोड़ से दस करोड़ तक है, तो फिर आपको शिकायत करना हो तो मान लो आपने किसी से तीन करोड़ की सर्विस ली, तो तीन करोड़ है, तो फिर कहाँ पर आ जाओगे आप, इसके पास आओगे, क्योंकि इसकी लिमिट तो कितनी थी, एक ही करोड़ थी। अब अगर दस करोड़ से अधिक है, यहाँ कितना है, दस करोड़ से अधिक, दस करोड़ से अधिक का कोई आपकी सर्विस वगैरह है या कोई वस्तु ली है दस करोड़ से अधिक की है, तो फिर आप कहाँ जाओगे, सीधे राष्ट्रीय आयोग के पास। तो ये लिमिट है आपका, जिस लिमिट में आप आओगे वहां पर जाके आपको आपका केस या आपकी जो शिकायत है वो आप वहां फाइल करोगे। तो जैसे मान लो आपकी दो लाख रुपए की थी, तो देखिए हमें ये बात भी पता है कि बीस लाख रुपए तक का अगर आपका कुछ है तो आपको क्या वकील की रिक्वायरमेंट रहेगी, नहीं। लेकिन देखिए यहाँ जैसे मान लो तीन करोड़ का है ये, तो तीन करोड़ है तो फिर आपको यहाँ वकील के माध्यम से ही जाना रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन क्या पूछता है आपसे यहाँ पर, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको यहाँ से पूछने का, जो क्वेश्चन पूछने के यहाँ से चांसेस है सबसे ज्यादा है, क्योंकि ये जो दो हज़ार उन्नीस का एक्ट है उसके कारण ये चेंजेस हुए हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना कैसी है, बहुत ज्यादा है। ये वेरी आईएमपी है, ये तो मतलब आपको याद होना चाहिए। सीधा क्वेश्चन पूछता है कि जिला आयोग में शिकायत दर्ज करने के लिए जो लिमिट है वो कितनी है, इस तरह से पूछता है कि कितने रुपए तक की लिमिट है, तो आपको लिमिट याद होना चाहिए कि जिला आयोग की एक करोड़ तक है, कितना है, एक करोड़ तक, एक करोड़ तक। राज्य आयोग की कितनी है, एक करोड़ से तो अधिक है परंतु दस करोड़ तक है, मतलब एक करोड़ से ज्यादा और दस करोड़ तक, एक करोड़ से ज्यादा। अब ज्यादा क्यों, क्योंकि देखिए एक करोड़ तक तो यही हो गई थी, तो उस एक करोड़ से ज्यादा और कितना है, दस करोड़ तक के अगर केस है तो राज्य आयोग में फाइल करना। और अगर आपका वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य कितना है, वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य अगर आपका दस करोड़ से ज्यादा है तो फिर आप कहाँ शिकायत कर सकते हो, राष्ट्रीय आयोग के पास। ठीक है, तो ये जो लिमिट है ये आपको पूरी याद होनी चाहिए और अच्छी तरह याद होना चाहिए। और देखिए एक और इसको याद करने का क्या तरीका, देखिए जैसे जैसे अगले अगले स्तर में आप जाते जा रहे हो, जैसे आप एक स्तर से दूसरे बड़े स्तर पे जा रहे हो, तो देखिए बड़े स्तर पे जा रहे हो तो लिमिट भी फिर बढ़ रही है। यहाँ एक करोड़ तक ही थी, बड़े स्तर पे गए, राज्य आयोग बड़ा हो गया, तो यहाँ लिमिट भी फिर एक करोड़ से दस करोड़ हो गई। राष्ट्रीय आयोग पे जब आप चले गए तो ये राज्य से भी बड़ा था, तो फिर देखिए लिमिट भी यहाँ सबसे बड़ी हो गई, दस करोड़ से ज्यादा। ठीक है, तो ये याद होना चाहिए आपको। अब क्या हो रहा है, अब हम बात करते हैं इस पॉइंट पर। इसमें क्या है, जैसे आपने केस लगाया था कहाँ पे, जिला आयोग में। अब आपको क्या हुआ, जिला आयोग ने आदेश दे दिया, अब आप उसके आदेश से क्या हो, खुश नहीं हो, क्योंकि आपके विरुद्ध उसने आदेश दे दिया है। आप उसके आदेश से दुखी हो गए कि अरे यार मेरे अगेंस्ट आ गया डिसीजन, तो तो अब आप क्या करोगे, आप आगे अपील फाइल करोगे। जिला आयोग ने आदेश दिया, आप इसके आदेश से क्या हो, दुखी हो, तो अब आप फाइल करोगे अपील। तो आप फाइल कहाँ करोगे, अगले चरण में अपील फाइल करोगे। तो जिला आयोग के आदेश के खिलाफ अगर आपको अपील दायर करना है तो कितने दिन में अपील आप कर सकते हो, तो ये आपको याद होना चाहिए। इस पॉइंट पे सीधे क्वेश्चन पूछता है।
ये जो पॉइंट है यहाँ से सीधा क्वेश्चन पूछता है कि जिला आयोग के आदेश के खिलाफ अपील कितने दिनों में की जा सकती है, तो आपको पता होना चाहिए। देखिए क्या बोल रहा है, जिला आयोग, मतलब जिला आयोग ने जब आदेश दिया तो उसकी आदेश की तारीख से जिस देश को आदेश आया उस दिन से, जैसे आज तारीख क्या है, बारह, बारह मार्च दो हजार तेईस, तो आदेश कब आया, आज आया मान लो 12 मार्च को, तो आदेश की तारीख क्या हो गई 12 मार्च। तो यहाँ से 45 दिन में आप अपील कर सकते हो। कितने दिन में, 45 दिन में। तो ये जो पूछता क्या है कि कितने दिन में कर सकते हो, तो आपको याद होना चाहिए 45 दिन, ठीक है, ये 45 दिन याद होना चाहिए आपको। तो आप 45 दिन में अपील क्या कर सकते हो, इसके पास फाइल कर सकते हो, क्योंकि आपके विरुद्ध आदेश आ गया तो अब आप आगे अपील फाइल कर सकते हो। तो कितने दिन में कर सकते हो, 45 दिन में। अब आपने क्या करा था, आप इसके आदेश से दुखी थे तो आपने आगे अपील फाइल कर दी, तो राज्य आयोग के पास चले गए। तो अब क्या हुआ, राज्य आयोग का भी एक दिन आ जाएगा आदेश, अब आपके क्या हो जाए, आपके अगेंस्ट आ जाए, तो फिर आप दुखी हो गए कि अरे यार यहाँ भी डिसीजन नहीं आया मेरा तो मेरे हित में। तो अब आप क्या सोचोगे कि चलो आगे अपील करता हूँ। तो जब इसका आदेश आ जाए, किसका, राज्य आयोग का आदेश आ जाए, तो उससे फिर आगे अगर आपको अपील करना है तो आप कितने दिन में कर सकते हो, 30 दिन में, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछ लेता है कि राज्य आयोग के आदेश के खिलाफ अपील कितने दिनों में की जा सकती है, तो आपसे सीधा पूछेगा जिला आयोग के आदेश के खिलाफ अपील कितने दिन में है, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जिला, तो जिला के लिए 45 दिन है। अगर वो बोले राज्य आयोग के आदेश के खिलाफ कितने दिन में अपील कर सकते हो, 30 दिन में। अब क्या होता है, आगे अपील आ गए राष्ट्रीय आयोग में। अब आपको क्या हुआ, आपके तो फिर यहाँ भी आप गए तो राष्ट्रीय आयोग ने भी आदेश दिया और आप इसके भी आदेश से क्या थे, दुखी थे, क्योंकि यहाँ भी आप जाने के बाद आपको आपके अगेंस्ट ही केस आया, आप फिर परेशान थे। तो अब आपको अपील करना है क्योंकि राष्ट्रीय आयोग ने भी क्या कर दिया, आपके खिलाफ आदेश दे दिया, तो फिर आप अपील कितने दिन में कर सकते हो, 30 दिन में। तो अब आप अपील कहाँ करोगे, आप अपील कहाँ करोगे, तो अब आप अपील कर सकते हो सर्वोच्च न्यायालय में। और आप बोले सर इस सर्वोच्च न्यायालय में जाने के बाद भी अगर मैं मेरा मेरे खिलाफ आदेश आया तो ये फाइनल है, ये सुप्रीम कोर्ट है। सर्वोच्च न्यायालय भारत का न्यायिक तंत्र में सबसे बड़ा न्यायालय। अगर आपने भारत का संविधान पढ़ा होगा तो वहां पर सर्वोच्च न्यायालय को पढ़ा होगा, तो सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम बॉडी है, सुप्रीम कोर्ट इसलिए इसे कहा जाता है, ये सबसे बड़ा न्यायालय है भारत का। तो अगर इसने फिर आदेश दे दिया तो इसके आदेश की ही चलना है फिर, तो फिर आप इसके आदेश के खिलाफ कहीं भी अपील नहीं कर पाओगे। तो अंतिम रूप से आप कहाँ जा सकते हो, सर्वोच्च न्यायालय में। तो आपसे डेज पे क्वेश्चन पूछ लेगा कि कितने दिन में कहाँ अपील की जा सकती है, तो ये डेज आपको याद होने चाहिए। ये पूछ सकता है आपसे, इस पॉइंट पर भी क्वेश्चन पूछ सकता है।
कि राष्ट्रीय आयोग के आदेश के खिलाफ अपील आगे कहाँ की जा सकती है, तो इस पॉइंट पे क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि राष्ट्रीय आयोग के आदेश के खिलाफ अपील सर्वोच्च न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट है वहां पर की जा सकती है। अब बात कर लेते हैं उपलब्ध राहत पे कि देखिए अगर आपसे क्या हुआ, जिला आयोग का आदेश आया था या फिर आपका राज्य आयोग का आदेश आया था या राष्ट्रीय आयोग का आदेश आया था, अब आपको लगा कि ठीक है जो इन्होंने डिसीजन दे दिया यही सही है, तो आपने अगर आगे अपील नहीं की तो फिर वही डिसीजन को क्या मान लिया जाएगा, अंतिम मान लिया जाएगा। ठीक है, क्योंकि आपने क्या करा है, आगे अपील नहीं की। लेकिन आप जैसे जैसे अपील फिर करते जाओगे तो आप आगे बढ़ते जाओगे, फाइनली किस कहाँ तक आ जा सकते हो आप, सर्वोच्च न्यायालय, क्योंकि इसके आगे यही सबसे सुप्रीम बॉडी है, इसके बाद आप या आप या कोई भी किसी भी केस में इससे ऊपर कुछ नहीं है। ठीक है, तो हाईएस्ट आप कहाँ तक जा सकते हो, जिला से राज्य पे के पास जा सकते हो, राज्य आयोग के पास, राज्य आयोग के आदेश से भी परेशान थे तो राष्ट्रीय आयोग के पास चले जाना, उसके बाद भी आपको रिलीफ नहीं मिलती तो सर्वोच्च न्यायालय के पास चले जाना, पर सर्वोच्च न्यायालय ने डिसीजन दे दिया तो फिर आप कहीं भी अपील नहीं कर पाओगे। तो इस तरह से ये जो आपकी ओवरव्यू क्लास थी उपभोक्ता संरक्षण पर, देखिए उपभोक्ता संरक्षण पे जो आपकी ओवरव्यू क्लासेस थी पूरी तरह से ये कंप्लीट होती हैं। ठीक है, जल्द ही हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप क्या करना, आप जो भी आपके पास बुक वगैरह हो उससे इस टॉपिक को और डिटेल में पढ़ना, और आपका जो भी सिलेबस है, ठीक है, जो भी आपका सिलेबस हो उस सिलेबस को भी आप क्या करना, डिटेल में कवर करना, और आपका पर्पस क्या होना चाहिए कि मुझे मेरा जो सिलेबस है वो कैसा कवर करना है, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, इस ओवरव्यू का पर्पस क्या है कि आपको पढ़ने में थोड़ी क्या हो जाए, हेल्प हो जाए, ताकि आपको टॉपिक को समझने में क्या आ जाए, आसानी आ जाए। ठीक है, ये ओवरव्यू क्लासेस हैं, इनका पर्पस सिर्फ इतना ही है कि आपकी थोड़ी सी हेल्प हो जाए। ओके, तो चलो मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपको मेरा नमस्कार।